इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी बिक स्पेस पी टैबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल पेट में दर्ड के इलाज के लिए किया जाता है यह पेट और आंत की मांस्पेशियों को आराम देकर दर्ड और एंठन को कम करने के लिए असरदार धंक से काम करता है दर्ड और बुखार का कारण बनने वाले कुछ कैमिकल मेसेंजर को भी यह ब्लॉक करता है बिक स्पेस पी टैबलेट को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है दोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी हेल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं सबसे सामान्य साइड इफेक्ट मूह में सूखापन, कबज धुंधली नजर और हृदे गती बढ़ना है इनमें से अधिकांश स्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें इससे चक्कर आने और उनींदापन आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है तब तक ड्राइविंग या मांसिक एकाग्रता की आवशक्ता वाली कोई भी गतिविधी न करें यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचे क्यूंकि इससे आपको अधिक चक्कर आ सकते हैं इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं गर्भवती होने की योजना बना रहे हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए अगर आपको किड्नी से जुड़ी कोई बीमारी है तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए ताकि डॉक्टर आपके लिए उप्युक खुराक परची पर लिख सके विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब स्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद